नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं शनि का रिजल्ट तीसरे भाव में क्या होगा। जब आपके लगन चार्ट में शनि तीसरे भाव में बैठेंगे तो आपको किस प्रकार के परिणाम देने वाले। देखिए, शनि जिस भी भाव में बैठते हैं उस भाव के प्रति काफ़ी ज़्यादा सीरियस बना देते हैं, उस भाव के कार्यों को कुछ धीमा कर देते हैं और काफ़ी स्थिरता उसमें ला देते हैं। तो एक तरह से अगर हम माने शनि के रिजल्ट के बारे में तो जिस भी भाव में ये चले जाएंगे वहाँ गति कम होगी, बहुत स्लो वहाँ गति रहेगी। ऐसे में जब भी किसी भी जातक के लगन चार्ट में अगर शनि तीसरे भाव में आते हैं तो जातक अपनी बात कहने से कई बार शर्माता है, वो कतराता है, कई बार उसको जो अपनी अंदर की बात है उसको कहने से काफ़ी झिझक हो सकती है। इसी प्रकार से वो अपनी बातों को खुलकर किसी के सामने भी व्यक्त नहीं कर पाएगा, चाहे वो उसके परिवार वाले हों चाहे कोई भी हो। इस प्रकार का जातक हमेशा कम्युनिकेशन के क्षेत्र में कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे रहता है, क्योंकि शनि यहाँ होने की वजह से जातक कम बोलने की प्रवृत्ति वाला हो सकता है या वो अक्सर चुप रहने वाला भी हो सकता है। और ऐसा जातक जितनी बात ज़रूरी होगी उतनी ही बोलेगा, वो फालतू की बातें नहीं करता। लेकिन यहाँ शनि के होने से कहीं ना कहीं जो कम्युनिकेशन की कमी या हम माने कि जो मिसकम्युनिकेशन भी हो सकता है, तो उसकी वजह से इनको अपने रिश्ते बनाए रखने के लिए, जैसे कि पड़ोसियों के साथ, छोटे भाई बहनों के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ, इनके साथ रिश्ते निभाने, इनके साथ रिश्ते बनाने और नए जो भी रिश्ते हैं किसी पड़ोसी के साथ उनको बनाने और बनाए रखने के लिए लंबे समय तक इनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। इसी तरह से ऐसा जातक मैनेजमेंट में काफ़ी अच्छा होगा, वो अपने चेतन और अचेतन मन के बीच में जो एक, एक कहीं ना कहीं जो गैप रहता है उसको वो फिल नहीं कर पाएगा, तो एक उसको तालमेल बिठाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है ऐसी स्थिति में। तो शनि जब भी तीसरे भाव में बैठते हैं कुछ इस प्रकार का रिजल्ट रहता है। साथ ही जातक कोई गोपनीय कार्यों के लिए या जैसे कोई डॉक्यूमेंट्स को संभालना है या कोई ऑफिस में अगर कोई गोपनीय काम होना है, कॉन्फिडेंशियल कोई काम होना है, उसके लिए काफ़ी अच्छे से वो वर्क कर सकते हैं। इसी प्रकार से ऐसे जातक जहाँ भी काम करेंगे और जो भी इनके बॉस होंगे उनके साथ इनका कम्युनिकेशन कम हो सकता है, जिससे इनके और इनके बीच में जो बॉस हैं उनके बीच में झगड़े की संभावना कहीं ना कहीं कम ही रहेगी, क्योंकि ये उतना ज़्यादा अपने बॉस के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। तो ये एक पॉजिटिव हम मान सकते हैं यहाँ पर। इसी तरह से तीसरा भाव हमारी मेहनत का है, हमारे साहस का है।
तो यहाँ पर शनि आने से आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे जातकों को वाहन चलाते समय भी सावधान जरूर रहना चाहिए। इसी प्रकार से ये जितनी ज़्यादा मेहनत करते जाएंगे इनके जीवन में उतनी ही ज़्यादा प्रोग्रेस होती जाएगी, लेकिन मेहनत इनको ज़्यादा करनी पड़ेगी। इसी प्रकार से अगर ये कोई ट्रेवल जैसा काम करें, कोई बिजनेस ऐसा करें, तो उसमें हो सकता है इनको उतना ज़्यादा फ़ायदा ना हो। तो कहीं ना कहीं तीसरे भाव में शनि के आने से ये जातक में जो खूबी देते हैं तीसरे भाव में आने की वजह से, वो ये हो सकती है कि जातक मैनेजमेंट में काफ़ी अच्छा होगा, वो विश्लेषण में काफ़ी अच्छा होगा और जहाँ भी धीमे काम की ज़रूरत पड़ती है उस प्रकार के कार्यों में जहाँ पर आपको ज़्यादातर आपकी जो विवेकशीलता है वो काम में लेनी होती है, ऐसे कार्यों में जातक काफ़ी अच्छा होगा। इसी तरह से ऐसे जातक कहीं ना कहीं वो अगर विदेश यात्रा करना चाहें तो ऐसे में देखिए शनि यहाँ पर आपके पंचम भाव, नवम भाव और आपके बारहवें भाव को देख रहे होते हैं, तो ऐसे में आपको फॉरेन टूर बहुत ज़्यादा डिले हो सकता है, आपको संतान से रिलेटेड देरियों का सामना करना पड़ सकता है। आपकी जो भी पूर्व पुण्य हैं, जो पहले के जो आपके कर्म हैं पूर्व जन्मों के, उनको कहीं ना कहीं शनि स्लो कर देते हैं, जिससे इस जीवन में आप अपने पूर्व जन्मों के जो भी पुण्य हैं उनका पूरा फ़ायदा नहीं ले पाएंगे। इसी तरह से आपकी संतान में भी काफ़ी डिले हो सकती है, या अगर शनि बहुत ख़राब स्थिति में हुआ तो कुछ और ज़्यादा दिक्कत आप लोगों को आ सकती है। इसी तरह से आपकी एजुकेशन, आपकी एजुकेशन में भी बार बार रुकावटें देते रहेंगे, क्योंकि पंचम भाव के रिजल्ट को काफ़ी ज़्यादा स्लो कर देंगे। या हम यूँ कहें कि पंचम भाव पर इनकी तीसरी दृष्टि पड़ती है तो तीसरी जो दृष्टि है उसकी वजह से आपको ज़्यादा मेहनत पंचम भाव के लिए करनी होगी। इसी तरह से ऐसे जातक अगर कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं शेयर मार्केट वगैरह में तो इनको बहुत ही ज़्यादा पेशेंस रखने की आवश्यकता रहेगी और हो सकता है इनको इनके मन के मुताबिक फ़ायदा ना हो। इसी प्रकार से जो भी इनमें एक्स्ट्रा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई टैलेंट होगा वो इनका शनि ब्लॉक कर देंगे। इनको प्यार प्रेम के मामलों में बहुत ज़्यादा रुचि नहीं रहेगी। इनको जो भी इंट्यूशन वगैरह है, जो भी मेडिटेशन वगैरह ऐसे कार्यों में इनको कोई ज़्यादा लगाव नहीं रहेगा, या फिर रहेगा तो ऐसे कार्यों से इनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह से इनमें कोई गायन की कला है, कोई हाथ के द्वारा कुछ इनको बनाने की कला, कोई चित्रकारी वगैरह, मूर्तिकारी वगैरह या और किसी भी तरह का कार्य हस्तकला से जुड़ा हुआ या अन्य किसी काम से जुड़ा हुआ, तो उसमें भी इनको सही प्रकार से सफलता हासिल नहीं होगी, ये कितने भी मेहनत कर लें।
अब यहाँ से वो नाइन्थ हाउस को देख रहे होते हैं तो नाइन्थ हाउस को देखने की वजह से आप अगर किसी दूसरे स्टेट में जाकर भी बसेंगे या कोई विदेश यात्रा करेंगे जीवन में तो वो हो सकता है बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगी। ऐसे में जब तीसरे भाव में शनि होते हैं तो आप अक्सर थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन के बाद विदेश यात्रा कर रहे होंगे। इसी तरह से आपके जीवन में जो सकारात्मक परिवर्तन आएंगे, आप मेहनत करते जाएंगे, लेकिन आपका जो सेकंड हाफ है कहीं ना कहीं वो ज़्यादा अच्छा हो सकता है। और अगर शनि की महादशा आती है आपको, तो शनि की महादशा अगर ओल्ड एज में आती है, यानी कि 50 के बाद मान लीजिए, तो 50 के बाद की अगर शनि की महादशा हो तो अच्छी रहेगी। अदरवाइज़ अगर पहले की महादशा किसी भी एज की रही तो उसमें आपको ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ सकता है। इसी प्रकार से आपको वाहन चलाते समय विशेष सावधानी की ज़रूरत रहेगी, आपको ट्रेवल करते समय भी विशेष सावधानी की ज़रूरत रहेगी। और शनि जो कि आपके बारहवें भाव को देख रहे होते हैं तो विदेश में सेटलमेंट आपका देरी से होगा। आपके बारहवें भाव से जुड़े हुए जितने भी कार्य हैं वो आपके देरी से होंगे। और बारहवें भाव को शनि देख रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं आपके वो जो वे हैं, आपके एक्सपेंडिचर हैं, उनको कंट्रोल कर देते हैं, उनको स्लो कर देते हैं, तो आप शायद हो सकता है उतना ज़्यादा खर्चा ना कर पाएँ। इसी तरह से आपकी बहुत सारी ऐसी मेहनत भी होगी तीसरे भाव में शनि के होने से जो आपके काम बिल्कुल भी नहीं आएगी। शनि का नाइन्थ हाउस को देखना कहीं ना कहीं फादर के साथ संबंधों को बिगाड़ सकता है अगर शनि बहुत ज़्यादा खराब स्थिति में या पीड़ित हुए तो। और आपको भाग्य का सपोर्ट बहुत ही कम जीवन में मिलेगा। तो ये सारी स्थितियां देखने को मिल सकती हैं जब भी किसी भी जातक के शनि तीसरे भाव में स्थित हों। इसी प्रकार से शनि के तीसरे भाव में आने की वजह से ऐसे जातक खुद की मेहनत पर बहुत ज़्यादा डिपेंड होना चाहेंगे, वो खुद की मेहनत से जीवन में आत्मनिर्भर होने की प्रवृत्ति रखना चाहेंगे। और ये जातक कहीं ना कहीं जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतने ही इनमें जो एक्सपीरियंस है, अनुभव इनका बढ़ेगा और उसकी वजह से इनको हो सकता है लाइफ में लेटर हाफ में इनको सक्सेस मिले, बट शुरुआत में इनको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। इसी तरह से ये कई बार ये देखा गया कि एक स्थान से मूव होने में काफ़ी ज़्यादा ये देरी करेंगे, कहीं ना कहीं इनको बहुत ज़्यादा डिले का सामना करना पड़ सकता है। तो तीसरे भाव का शनि, क्योंकि वो आपकी छोटी यात्राएं भी हैं, इसलिए आप छोटी यात्रा कोई शॉर्ट ट्रेवल करने से भी काफ़ी ज़्यादा कतराएंगे। इसी तरह से बारहवें भाव को देख रहे होते तो कहीं ना कहीं जो आपके ड्रीम्स हैं, आपके कुछ खर्चे हैं, इस प्रकार की जो भी चीज़ें हैं जो आप यूज कर रहे हैं इस लाइफ में, उनको यूज़ करना आप कम कर देंगे। आपके विशेषकर आपके खर्चों के लिए शनि काफ़ी अच्छा होगा। तो निश्चित ही ये कहा जा सकता है तीसरे भाव में काफ़ी अच्छे कुछ गुण भी जातक में होते हैं शनि के होने पर, बट कुछ कुछ यहाँ नेगेटिविटी भी ज़रूर होती है।
तो ये स्थिति में हो सकता है आपके जो संबंध हैं कहीं ना कहीं अपने भाई बहनों के साथ बहुत ज़्यादा सीरियस हों, पड़ोसियों के साथ या रिश्तेदारों के साथ भी बहुत ज़्यादा सीरियस प्रवृत्ति के हो सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार का परिणाम शनि देते हैं जब वो तीसरे भाव में होते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।